इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अपने Windows 11 laptop कंप्यूटर में वाईफाई कैसे ऑन करें, कैसे चालू करें। तो उसके लिए सबसे पहले आप स्टार्ट बटन पे राइट क्लिक कर लें। यहाँ पर आप स्टार्ट बटन पे राइट क्लिक करें और सेटिंग्स का ऑप्शन आपको यहाँ पर नज़र आ जाएगा, तो इसे ओपन कर लें। और यहाँ पर आपको नेटवर्क एंड इंटरनेट का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करें। यहाँ पर आप देख पाएंगे वाईफाई, ठीक है, तो ये ऑन है, ठीक है। तो आपको इस एरो पे क्लिक करना है, ये एरो है जो ऑन का, तो जैसा मैंने ऑन किया है वैसा आप भी ऑन कर लें। एंड इसके बाद यहाँ पर शो अवेलेबल नेटवर्क्स के ऑप्शन में जाएं। यहाँ पर आपको सारे वाईफाई नज़र आ जाएंगे। अगर कोई वाईफाई हिडन है, यहाँ पर दिख नहीं रहा है, तो यहाँ पर हिडन नेटवर्क में आ जाएगा। आपको उसके, उसका नाम और पासवर्ड पता करना है तो आप उसे कनेक्ट कर पाएंगे, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।